लोगों को लगता है कि hit and Run उसे कहते हैं कि आपने एक्सीडेंट किया और घर भाग गए और पुलिस आपको जाके घर से पकड़ लाई, उसे hit and Run नहीं कहते हैं। एक और तरीका होता है किसी केस को hit and Run बनाने का, ये प्रैक्टिकल तरीका है हमारे देश में और और भी देश में चलता है कि आप रसूखदार हो और आपके व्हीकल से एक्सीडेंट हो गया, पुलिस इंक्वायरी करने गई और पुलिस को आपने बैग से भरा पैसा पकड़ा दिया, पुलिस वापस हो गई, बोली कि हमको कोई क्लू नहीं मिला कि ये एक्सीडेंट किसके व्हीकल से हुआ है, कोई गवाह। डियर एस्पिरेंट, Manu Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं standing committee under the compensation for hit and run case. जो लोग मोटर व्हीकल एक्ट्स को पढ़ रहे हैं, जो मुझे फॉलो कर रहे हैं, उन सभी को पता होगा कि hit and Run case क्या है। इस पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक कमेटी फ्रेम किया हुआ है, तो आज उस कमेटी के बारे में हम जानेंगे। पर उससे पहले जो लोग ये नहीं जानते कि hit and Run case क्या होता है वो डिस्कस करेंगे। आपको जानना क्यों जरूरी है, अगर आप आरटीओ एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या पुलिस जैसे एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो जहां पे आपके सिलेबस में motor vehicle act and rule है, वहां पे इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आरटीओ एग्जाम में और स्पेशली जीपीएससी में तो पूछा ही जाएगा आपका क्वेश्चन, वैकेंसी भी आई हुई है। और इस टाइप की जो सीरीज है, जो अपडेटेड वीडियो आती हैं रिसेंटली रूल्स एंड रेगुलेशंस पे, उससे लेके आपको एक प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी मेरे यूट्यूब चैनल पे, वहाँ से भी आप फॉलो कर सकते हो। और एक और बात, अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो ये मेरे डिफरेंट प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आपको इस Telegram चैनल पे मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात करते हैं कि ये hit and Run case होता क्या है। सपोज करिए कि आपने किसी का एक्सीडेंट किया, एक्सीडेंट करके वहां से आप फरार हो गए। फरार होने के बाद पुलिस ने आपका सर्च किया कि एक्सीडेंट किसने किया, पर आपका पता नहीं चला। जिसका एक्सीडेंट हुआ था उसको भी कुछ नहीं पता, पुलिस को भी नहीं पता, कोई गवाह भी नहीं मिला कि इस आदमी ने या इस व्हीकल से एक्सीडेंट हुआ। उस केस को hit and Run मान लिया जाता है, जहां पे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद कोई भी क्लू नहीं मिलता है कि एक्सीडेंट किसने किया, किस व्हीकल से हुआ। उस केस को हम कहते हैं hit and Run, मतलब टक्कर मारा और फरार हो गया। एक और तरीका होता है किसी केस को hit and Run बनाने का, ये प्रैक्टिकल तरीका है हमारे देश में और और भी देश में चलता है कि आप रसूखदार हो और आपके व्हीकल से एक्सीडेंट हो गया, पुलिस इंक्वायरी करने गई और पुलिस को आपने बैग से भरा पैसा पकड़ा दिया, पुलिस वापस हो गई, बोली कि हमको कोई क्लू नहीं मिला कि ये एक्सीडेंट किसके व्हीकल से हुआ है। कोई गवाह मिला, उसको भी आपने पैसे पकड़ा दिए, पैसा नहीं लिया तो आपने कहा बेटा जिंदगी से हाथ धो बैठोगे। तो इस टाइप की चीजें करके भी किसी केस को hit and Run बनाया जा सकता है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि ठीक है, एक तो आपने केस बता दिया hit and Run कि एक टक्कर मार के फरार हो गया। एक और केस हो सकती है कि टक्कर मारा और पकड़ा गया। तो दोनों में डिफरेंस क्या है, प्रोविजन क्या क्या है, क्यों आदमी एक्सीडेंट करके भागेगा, पकड़ा जाएगा तो क्या फर्क पड़ जाएगा। तो देखिए, अगर आप पकड़े जाते हो hit and Run case का, तो आप समझ गए कि फरार हो गए तो आपको नहीं Compensation पे करना है और ना ही जेल की सजा होगी। Compensation इस केस में सरकार पे करती है, hit and Run के केस में कितना पे करती है आगे मैं आपको बता दूंगा। अब सपोज कर लीजिए कि आपने एक्सीडेंट किया और आप पकड़े गए, पकड़े गए तो आपको पांच लाख रुपया पे करना पड़ेगा। आप कहोगे पांच लाख रुपया सलमान खान जैसे लोगों के लिए क्या बड़ी चीजें पे कर देंगे? हाँ बिल्कुल पे कर देंगे, कोई बड़ी चीज नहीं है। पर इस पांच लाख रुपया के अलावा और भी चीजें देखी जाती हैं। सपोज कर लीजिए ये देखा जाएगा कि क्या आपने एक्सीडेंट जानबूझ के किया है। अगर जानबूझ के किया है तो आपके ऊपर लगेगी आईपीसी की धारा 302 मर्डर का केस, लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट या फिर फांसी। अगर ये पाया गया कि नहीं आपने जानबूझ के नहीं किया, गलती से ब्रेक फेल हो गया है, कोई दूसरा रीजन है जिसके वजह से एक्सीडेंट हो गया, तो आपके ऊपर लगेगा जो सेक्शन है आईपीसी का 279, 304A एंड 338, जिसमें दो साल की आपको सजा हो सकती है। बाकी जो Compensation आपको पे करना है करना ही है। इसके बाद अगर आप दारू पी के चला रहे थे, आप ट्रैफिक सिग्नल तोड़ा था, तो उसके लिए अलग से प्रोविजंस हैं। हालांकि उसमें छः महीने की मैक्सिमम सजा होती है, तो जब छः महीने की है और ये दो साल की है तो फिर दो साल वाली आपको अगर मिल जाती है तो फिर छः महीने की क्या ही करेंगे, वो इसमें कंपनसेट हो जाएगी। बट उसके अलावा और भी जो फाइन्स वाइन्स होती हैं वो आपके ऊपर लग सकती हैं। तो इसलिए आदमी जनरली अगर एक्सीडेंट करता है और उसके पास बचने का चांस होता है तो वो बच लेता है। एक तो जेल से बच लेता है, दूसरा उसको Compensation भी नहीं देना पड़ता है। और जो रईस लोग हैं वो तरीका निकालते हैं कि किसी तरीके से हमारी व्हीकल भी ना पकड़ी जाए। पर सलमान खान के केस में इनकी व्हीकल पकड़ लिया गया था, इसलिए ये जो केस है पूरा hit and Run में नहीं आएगा। अगर टेक्निकली कहें तो ये hit and Run का केस नहीं है। हालांकि पेपर ऊपर आप पढ़ोगे तो यही कहा जाएगा कि ये hit and Run का केस है। लोगों को लगता है कि hit and Run उसे कहते हैं कि आपने एक्सीडेंट किया और घर भाग गए और पुलिस आपको जाके घर से पकड़ लाई, उसे hit and Run नहीं कहते हैं। Hit and Run case उसे कहते हैं जहां पे पता ही नहीं चलता है कि एक्सीडेंट करने वाली व्हीकल कौन सी है या फिर एक्सीडेंट करने वाला इंसान कौन सा है। दोनों में से किसी का पता नहीं चला। व्हीकल का पता चल गया तो इंसान का भी चल जाएगा, इंसान का पता चल गया तो व्हीकल का भी चल जाएगा। ठीक है, तो होप सो कि आपको hit and Run case समझ में आ गया होगा। अब Compensation की बात कर लेते हैं। तो मान लीजिए अब किसी को पता नहीं कि किसने एक्सीडेंट किया, तो भाई सरकार को तो कंपनसेट करना पड़ेगा अपने नागरिकों को, क्योंकि उसी के लिए वो टैक्स ले रहे हैं। तो एक फंड बनाया जाता है, जो आपके ऊपर फाइन लगाई जाती है वो फंड उसमें भेजा जाता है और उसके थ्रू सरकार कंपनसेट करती है। मतलब इन शॉर्ट आप ये समझ लो कि हर यूजर जो रोड पे चल रहा है उसका सरकार ने इंश्योरेंस करा रखा है और वो इंश्योरेंस कंपनी पे करती है। हालांकि सरकार हम यहाँ पे कहते हैं, बट जनरली सरकार इंश्योरेंस करवा लेती है और इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू अगर आपकी डेथ हो जाती है तो आपको दो लाख रुपया दिया जाएगा और अगर आपको चोट लगती है, गहरी चोट, तो आपको पचास हजार रुपया दिया जाएगा।
तो अब ये जो hit and Run के केस है ना, ये बेसिकली इंश्योरेंस वाले देते हैं। अब यहाँ पे चल रहा था बहुत धांधली वाला चीज, लोग परेशान हो रहे थे, पैसा मिल नहीं रहा था, लोगों ने केस किया कि भैया हमारा एक्सीडेंट हुआ था, अब तुम खुद ही प्रूफ करो कि तुम्हारा एक्सीडेंट कब हुआ, कैसे हुआ, एक्सीडेंट करने वाला का तो पता ही नहीं। तो इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स हो रहे थे, जिनका एक्सीडेंट हो रहा था उनको Compensation प्रॉपर तरीके से मिल नहीं पा रहा था। तो इसके लिए सरकार ने एक कमेटी बनाया कि लोगों को एटलीस्ट जो सरकार Compensation दे रही है वो पहुंच तो जाए। ठीक है, तो ये पूरा प्रोविजन है। कमेटी के बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि कमेटी में है कौन। ये आपके आरटीओ एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मे भी आपसे क्वेश्चन इस पे पूछा जा सकता है। Hit and Run और बाकी जो केस हमने डिस्कस किया उस पर भी पूछा जाएगा, पर ये नया है तो चांसेज हैं कि अपीयर हो सकता है अगर पेपर बनाने वाला थोड़ा सा इन चीज़ों को फॉलो करता है तो, नहीं फॉलो करता है तो क्या मालूम मेरा वीडियो देख ले, वहां से पूछ ले, खैर कोई बात नहीं। तो इसके चेयरमैन आपको ध्यान रखना है, नहीं दिख रहा है तो थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूं। यहाँ पे देखोगे चेयरमैन का नाम है श्री अमित वरदान, ये ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के, तो इसलिए इनको बनाया गया इसका चेयरमैन। दूसरा नाम आपको याद रखना है आपको मेंबर सेक्रेटरी का, मेंबर सेक्रेटरी हैं श्री सी आर विजयन, ये डेप्यूटी सेक्रेटरी हैं आपके जनरल जीआईसी के। जीआईसी का मतलब है यहाँ पे जनरल इंश्योरेंस काउंसिल। तो एक आदमी हो गया ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का और दूसरा आदमी हो गया आपका इंश्योरेंस का, दोनों मिलके आपको Compensation दिलवा देंगे। बाकी यहाँ पे मेंबर भी हैं, मेंबर इसलिए बनाए जाते हैं कि चीजें स्मूथ चलती रहें। ठीक है, दो नाम आपको याद रखना है, मेंबर उम्बर आपको याद नहीं रखना है। पहला नाम चेयरमैन का, दूसरा नाम आपके मेंबर सेक्रेटरी का, दोनों इंपॉर्टेंट हैं। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आपसे पूछा जा सकता है, who is the chairman of standing committee under the compensation to the victim of hit and run motor vehicle accident scheme 2022। अब ये क्वेश्चन मैंने Telegram पे भी पोस्ट किया है, अगर आपको देखना है तो आप जाके देखिएगा लोग कितने बड़े तुक्केबाज हैं। यहाँ पे नरेंद्र मोदी का मैंने नाम दे दिया तो लोग सोचेंगे अरे प्राइम मिनिस्टर हैं तो क्या चेयरमैन नहीं हो सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर जहाँ पे हैं वहां पे चेयरमैन दूसरा कैसे बन जाएगा। तो तुक्का लगाया जय माता दी। फिर देखा कि चलो ठीक है, कुछ लोगों ने सोचा होगा कि हो सकता है मोदी जी नहीं हो, तो जो नितिन गडकरी हैं ये ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के कैबिनेट मिनिस्टर हैं, तो इनके अलावा तो कोई दूसरा बन ही नहीं सकता है। तो फिर तुक्का लगाया नितिन गडकरी पे, और मैक्सिमम लोगों ने नितिन गडकरी जी पे तुक्का लगाया, बोली लगा दिया, घोड़ा हार गया। खैर तीसरा नाम है सी आर विजयन जी का जो मेंबर सेक्रेटरी हैं, और चौथा नाम है आपके चेयरमैन का श्री अमित वरदान जी। तो ठीक है, नाम ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक दो क्वेश्चन और पूछ लेता हूं आपके टेस्ट के लिए कि जो हम पढ़ रहे हैं वो आपको याद भी रह रहा है कि नहीं। हालांकि ये थोड़ा सा एनिमेशन लग गया उल्टा पुल्टा, कोई बात नहीं। If any accident arise out the use of motor vehicle, a compensation of the sum of the rupees in the death. मान लीजिए कोई किसी व्हीकल से किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, उस केस में उसको कितना पैसा मिलेगा, तो पैसा मिलेगा पांच लाख रुपए। अब ये पांच लाख रुपए कौन देगा? अगेन कौन देगा? Insurance company. आप सभी को पता है कि हमारे देश में थर्ड पार्टी इंश्योरेंस सभी के लिए कंपलसरी है।
अगर तुम्हारे व्हीकल का थर्ड पार्टी इंश्योरेंस नहीं है बेटा और तुमने एक्सीडेंट कर दिए तो फिर तुम्हारी जान जहमत में पड़ जाएगी, ठीक है। ये पैसा भी तुम्हें पे करना पड़ेगा, प्लस फाइन पे करना पड़ेगा, प्लस तुमको मोटर व्हीकल एक्ट के सेक्शन वायलेशन में जेल भी जाना पड़ेगा। तो वो सारी चीज़ें तुमको करनी पड़ेगी। तो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस तो ले ही लेना। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस क्या होता है, ये सारी चीज़ें, फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस क्या होता है, ये सब मैंने पहले भी डिस्कस किया हुआ है। आप चाहो तो वीडियो सर्च करके देख सकते हो। बस वीडियो के आगे लिखना है आपको Manu academy, type of insurance से मैंने वीडियो बनाया हुआ था। चलिए थर्ड क्वेश्चन है आपका, if any accident arise under the hit and run case the compensation of the sum rupees in the death. Death हो गई तो hit and run case में कितना पैसा मिलेगा, 2 लाख रुपए। जिससे पहले हमने देखा था सेक्शन 162 सब सेक्शन 2 का क्लॉज ए और बी, बेसिकली इसके Compensation की बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। तो चलिए यहाँ पे अपने वीडियो को खत्म करते हैं। This is the end. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.